जय हिंद। आज के वीडियो में मैं आप लोगों के लिए मध्य प्रदेश के अभ्यारण्य से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं। मैंने इस वीडियो में वह सभी क्वेश्चन लिए हैं जो एग्जाम्स की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस जिले में सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो राइट आंसर है होशंगाबाद जिले में। मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। इस उद्यान में कृष्ण मृगों की सर्वाधिक संख्या पाई जाती है। इसमें मुख्यतः इंडियन बाइसन, गोर पक्षी जिसे कहा जाता है, पाया जाता है तथा प्रदेश का प्रथम बायोस्फीयर पचमढ़ी भी इसी राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान नर्मदा नदी के किस ओर स्थित है? तो इसका राइट आंसर है दक्षिण की ओर। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान नर्मदा नदी के दक्षिण की ओर स्थित है। यह मुख्य रूप से तबा जलाशय संग्रहण क्षेत्र में स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश के धार जिले में स्थित सरदारपुर अभ्यारण्य के तहत किस पक्षी का संरक्षण किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है खरमोर पक्षी का। मध्य प्रदेश के सरदारपुर अभ्यारण्य में खरमोर पक्षी का संरक्षण किया जाता है। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में हुई थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश के किस अभ्यारण्य में पाए जाने वाली नाभासी पक्षियों की प्रजातियों पर आधारित पुस्तकों का लेखन प्रसिद्ध वैज्ञानिक सलीम अली ने किया है? तो इसका राइट आंसर है आप सैलाना अभ्यारण्य। मध्य प्रदेश के सैलाना अभ्यारण्य में पाई जाने वाली नाभासी पक्षियों की प्रजातियों पर आधारित पुस्तक का भी लेखन प्रसिद्ध वैज्ञानिक सलीम अलीम ने किया है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। इस वीडियो में मैंने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं जो एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में दस अभ्यारण्य की स्थापना कब की गई? तो इसका जो राइट आंसर है वह है वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में मध्य प्रदेश में दस अभ्यारण्यों की स्थापना की गई थी। मध्य प्रदेश में वर्तमान में कुल इकतीस अभ्यारण्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश के शहडोल जिले में किस नदी पर सोन घड़ियाल अभ्यारण्य स्थापित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है सोन नदी पर। तो इसका नाम इस अभ्यारण्य में ही छुपा हुआ है। सोन घड़ियाल अभ्यारण्य सोन नदी पर स्थापित किया गया है। यह शहडोल जिले में सोन नदी पर स्थापित है। तो जिला भी आपको याद रखना है, शहडोल जिले में। यहाँ केचुए की सर्वाधिक प्राचीन प्रजाति पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश के दमोह जिले में दुर्गावती अभ्यारण्य की स्थापना कब की गई थी? तो इसका राइट आंसर है वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में। मध्य प्रदेश के दमोह जिले में दुर्गावती अभ्यारण्य स्थित है। तो आपसे स्पेशली पूछा जा सकता है दुर्गावती अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है, तो आपका आंसर होगा दमोह जिले में। इसकी स्थापना हुई थी वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश के किस जिले में देश तथा प्रदेश का प्रथम गो अभ्यारण्य स्थापित किया गया है?
तो इसका राइट आंसर है आगर मालवा। राइट आंसर आगर मालवा। आगर मालवा के सुसनेर में देश तथा प्रदेश का प्रथम गो अभ्यारण्य स्थापित किया गया है, जिसका नाम कामधेनु गो अभ्यारण्य है। तो इसका नाम भी आपको याद रखना है, एग्जाम्स में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस अभ्यारण्य में देश का प्रथम लोमड़ी संरक्षण केंद्र वर्ष 2017 में स्थापित किया गया था? तो इसका राइट आंसर है राला मंडल अभ्यारण्य में। मध्य प्रदेश के राला मंडल अभ्यारण्य में देश का प्रथम लोमड़ी संरक्षण केंद्र वर्ष 2017 में स्थापित किया गया था। राला मंडल अभ्यारण्य इंदौर में स्थापित है। यह प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य है तथा प्रदेश का सबसे बड़ा जो अभ्यारण्य है वह नौरादेही है। तो दोनों ही आपको याद रखना है। सबसे छोटा है राला मंडल अभ्यारण्य और सबसे बड़ा है प्रदेश का नौरादेही अभ्यारण्य। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा मध्य प्रदेश में पचमढ़ी अभ्यारण्य की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो इसका जो राइट आंसर है वह है वर्ष 1977 में। मध्य प्रदेश में पचमढ़ी अभ्यारण्य की स्थापना वर्ष 1977 में की गई थी। यह होशंगाबाद जिले में स्थापित है। इसे मध्य प्रदेश का प्रथम जैव आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, और पचमढ़ी को मध्य प्रदेश की पर्यटन राजधानी के रूप में भी जाता है, जाना जाता है। इस रूप बात को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश के किस अभ्यारण्य के अंतर्गत चौकीगढ़ का किला स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वह है सिंघोरी अभ्यारण्य। मध्य प्रदेश के सिंघोरी अभ्यारण्य के अंतर्गत चौकीगढ़ का किला स्थित है। सिंघोरी अभ्यारण्य रायसेन जिले के अब्दुल्लागंज में स्थित है। इस अभ्यारण्य में बरना बांध स्थित है। तो आपसे पूछा जा सकता है किस अभ्यारण्य में बरना बांध स्थित है, तो आपका आंसर होगा सिंघोरी अभ्यारण्य, जो कि रायसेन जिले के अब्दुल्लागंज में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश में किस अभ्यारण्य के अंतर्गत स्थित वन क्षेत्र को भारत के सबसे पुराने जंगल के रूप में जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर है बोरी अभ्यारण्य। बोरी अभ्यारण्य में स्थित वन क्षेत्र को भारत के सबसे पुराने जंगल के रूप में जाना जाता है। इसकी स्थापना होशंगाबाद जिले में की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश में किस अभ्यारण्य को पक्षियों का अभ्यारण्य कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वह है ओरछा अभ्यारण्य को। मध्य प्रदेश के ओरछा अभ्यारण्य को पक्षियों का अभ्यारण्य कहा जाता है। ओरछा अभ्यारण्य टीकमगढ़ जिले में बेतवा नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश के एकमात्र अभ्यारण्य का नाम बताइए जिसे प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित किया गया है। तो इसका राइट आंसर है रातापानी अभ्यारण्य। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम्स में आ भी चुका है।
मध्य प्रदेश का एकमात्र अभ्यारण्य रातापानी अभ्यारण्य है, जिसे प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया है और यह 2014 में प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था। रातापानी अभ्यारण्य की स्थापना सीहोर एवं रायसेन जिले में की गई है। इससे बेतवा नदी प्रवाहित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश के किस अभ्यारण्य में जंगली भैंसों को संरक्षण प्रदान किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है बगदरा अभ्यारण्य। मध्य प्रदेश के बगदरा अभ्यारण्य में जंगली भैंसों को संरक्षण प्रदान किया गया है। बगदरा अभ्यारण्य सीधी जिले में स्थित है। तो यह भी पूछा जा सकता है किस जिले में है, तो आपका आंसर होगा सीधी जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, संजय गांधी डुबरी अभ्यारण्य में कौन सी नदियां प्रवाहित होती है? तो राइट आंसर है गोपद, बनास और सोन नदियां। संजय गांधी डुबरी अभ्यारण्य में गोपद, बनास और सोन नदियां प्रवाहित होती है। यह अभ्यारण्य वर्ष 1975 में सीधी जिले में स्थापित किया गया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश में शहडोल उमरिया जिले में पनपथा अभ्यारण्य की स्थापना किस वर्ष की गई? तो इसका जो राइट आंसर है वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश के किस जिले में फेन मिनी कोर अभ्यारण्य स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है मंडला जिले में। मध्य प्रदेश के मंडला जिले में फेन मेनिकोर अभ्यारण्य स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, प्रदेश के एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान का नाम जिसमें बस, जीप, हाथी, डोंगी एवं नाव चलाने की अनुमति प्राप्त है। तो यह सारी ही चीजें प्रदेश के किस एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान में चलाई जा सकती है? तो राइट आंसर होगा सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में। प्रदेश का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान है जिसमें बस, जीप, हाथी, डोंगी एवं नाव चलाने की अनुमति प्राप्त है और यह होशंगाबाद जिले में स्थित है। यह तो आप सभी को बता ही चुका हूं मैं पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, प्रदेश में सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान को किस प्रकार के वनों के अद्भुत संधि स्थल के रूप में जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है साल और सागौन। यहाँ पे थोड़ी मिसप्रिंटिंग हो गई है। साल और सागौन के अद्भुत वन मिश्रण संधि के रूप में सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान के वनों को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत कौन सी नदी प्रवाहित नहीं होती है? तो इसका राइट आंसर है नर्मदा नदी प्रवाहित नहीं होती है। सीधी व सिंगरौली जिले में स्थित संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान से सोन, गोपद और बनास नदी, सोन, गोपद, बनास तथा कोलार नदी प्रवाहित होती है। तो यह चारों के नाम आप याद रख सकते हैं। संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत सोन, गोपद, बनास एवं कोलार नदियों के जल संग्रहण क्षेत्र के अंतर्गत यह संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान स्थित है और यह अविभाजित मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश में स्थित पन्ना राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत किस प्रकार के वनों का विस्तार नहीं पाया जाता? तो इसका आंसर है उष्ण नम शुष्क एवं पतझड़ तेंदु पत्ता पन्ना राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत के वनों के विस्तार में नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान की जीवन रेखा किस नदी को कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है केन नदी को। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान की जीवन रेखा केन नदी को कहा जाता है। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान पन्ना एवं छतरपुर जिले में विस्तृत है। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को भारत के दूसरे सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान के रूप में भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को भौगोलिक रूप से पन्ना जिले के अंतर्गत कितने भागों में विभक्त किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन थ्री। इसका राइट आंसर है थ्री। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को भौगोलिक रूप से पन्ना जिले के अंतर्गत तीन भागों में विभक्त किया गया है और केन नदी को इस राष्ट्रीय उद्यान की जीवन रेखा भी कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, प्रदेश में पन्ना राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो इसका राइट आंसर है वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में। प्रदेश में पन्ना राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में की गई थी। यह पार्क रेप्टाइल पार्क और जंगली भैंसा के लिए प्रसिद्ध है। तो आपसे पूछा जाता है किस राष्ट्रीय उद्यान में रेप्टाइल पार्क विकसित किया गया है? तो आंसर होगा पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में। काफी इंपॉर्टेंट है, हर बार एग्जाम्स में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रदेश में किस राष्ट्रीय उद्यान को लैंड्स ऑफ व्हाइट टाइगर के नाम से भी जाना जाता है? सफेद टाइगर की भूमि के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। प्रदेश के बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान को लैंड्स ऑफ व्हाइट टाइगर के नाम से भी जाना जाता है। यह उमरिया जिले में स्थित है। यह राष्ट्रीय उद्यान बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ है। तो इसके जिले का नाम याद रखना है, किस जिले में स्थित है? बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है उमरिया जिले में और यह बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ है। यह क्वेश्चन भी इससे रिलेटेड पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के उमरिया जिले में स्थित बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत बांधवगढ़ के किले में किस भगवान की मूर्ति देखी जा सकती है? राइट आंसर है विश्व रूप। मध्य प्रदेश के उमरिया जिले के स्थित बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत बांधवगढ़ के किले में विश्व रूप भगवान की मूर्ति देखी जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के मध्य से कौन सी नदी प्रवाहित होती है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है चरणगंगा। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत चरणगंगा नदी प्रवाहित होती है। इस राष्ट्रीय उद्यान के मध्य से मध्य में 2000 वर्ष पुराना बांधवगढ़ का किला स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ है? तो यह मैंने अभी आपको बताया था। इसका आंसर है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। मध्य प्रदेश का बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ है। इस राष्ट्रीय उद्यान में सर्वाधिक बाघ घनत्व पाया जाता है।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, बांधवगढ़ के जंगल में रीवा के शासक मार्तंड सिंह ने सफेद बाघ मोहन को कब पकड़ा था? तो इसका आंसर है 28 मई उन्नीस सौ इक्यावन को। बांधवगढ़ के जंगल में रीवा के शासक महाराजा मार्तंड सिंह ने सफेद बाघ मोहन, इसका नाम भी पूछा जाता है इस सफेद बाघ का, तो इसका नाम था मोहन, इसे 28 मई उन्नीस सौ इक्यावन को महाराजा मार्तंड सिंह ने पकड़ा था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो और आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को एमपी गवर्नमेंट एग्जाम की वैकेंसी के हिसाब से इतने अच्छे वीडियो देखने को मिलेंगे कि आपका सिलेक्शन और भी ज़्यादा सरल हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, प्रदेश में किस राष्ट्रीय उद्यान से मेलघाट कॉरिडोर गुजरता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान से। प्रदेश में सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान से मेलघाट कॉरिडोर गुजरता है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, प्रदेश के उमरिया जिले में बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना किस वर्ष की गई है? तो इसका जो राइट आंसर वह है वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में। प्रदेश के उमरिया जिले में बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में की गई थी। तो इसका जिला विशेषकर आप याद रखें उमरिया जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में बाघों की संख्या के संदर्भ में सर्वाधिक घनत्व वाला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो अभी मैंने आपको आंसर बताया था दो क्वेश्चन पीछे, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान भारत में बाघों की संख्या के संदर्भ में सर्वाधिक बाघ घनत्व वाला राष्ट्रीय उद्यान है और यह किस जिले में स्थित है? तो उमरिया जिले में स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, बंगाल टाइगर के लिए प्रसिद्ध बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के किस मादा बाघ को नेशनल जियोग्राफिक मैगजीन के पृष्ठ कवर पर प्रदर्शित किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है सीता। बंगाल टाइगर के लिए प्रसिद्ध बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान की मादा बाघ सीता को नेशनल जियोग्राफी मैगजीन के पृष्ठ कवर पर प्रदर्शित किया गया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, प्रदेश में सर्वप्रथम सफेद बाघ किस वर्ष देखा गया था? तो इसका राइट आंसर है वर्ष 1914-15 में। प्रदेश में सर्वप्रथम सफेद बाघ वर्ष 1914-15 में देखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में प्रसिद्ध सफेद बाघ चार्जर के नाम पर चार्जर पॉइंट निर्मित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में। प्रदेश के बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में सफेद बाघ जिसका नाम है चार्जर, तो इसके नाम पर चार्जर पॉइंट निर्मित किया गया है। तो आपको याद रखना है किस पार राष्ट्रीय उद्यान में, तो आपका आंसर होगा बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिवनी अभ्यारण्य में से किस नदी का उद्गम होता है? तो इसका राइट आंसर है बालगंगा नदी का। खिवनी अभ्यारण्य से बालगंगा नदी का उद्गम होता है। खिवनी अभ्यारण्य की स्थापना वर्ष 1955 में देवास जिले में की गई थी। बालगंगा नदी पर शंकर खो जलप्रपात स्थित है। तो यह भी पूछा जाता है शंकर खो जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो आंसर होगा बालगंगा नदी पर।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश के किस अभ्यारण्य के अंतर्गत चिड़ी खो झील स्थित है? तो इसका राइट आंसर है नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य। मध्य प्रदेश के नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य के अंतर्गत चिड़ी खो झील स्थित है। नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य राजगढ़ जिले में स्थित है। तो यह भी पूछा जाता है नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है, तो आंसर होगा राजगढ़ जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, प्रदेश के शिवपुरी जिले में स्थित करेरा अभ्यारण्य में कौन सी नदी प्रवाहित होती है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है महुअर व बघेदरी। शिवपुरी जिले में स्थित करेरा अभ्यारण्य से महुअर व बघेदरी नदी प्रवाहित होती है। करेरा अभ्यारण्य शिवपुरी जिले में स्थित है। इस अभ्यारण्य में मुख्य रूप से सोन चिड़ैया, गोरैया को संरक्षण दिया जाता है, जिसे हम सोन चिड़ैया भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, प्रदेश के किस अभ्यारण्य में विस्तार मध्य प्रदेश के अतिरिक्त राजस्थान और उत्तर प्रदेश में पाया जाता है? तो पूछा गया है प्रदेश के किस अभ्यारण्य का विस्तार मध्य प्रदेश के अतिरिक्त राजस्थान और उत्तर प्रदेश में पाया जाता है, तो आंसर होगा चंबल अभ्यारण्य। प्रदेश के चंबल अभ्यारण्य का विस्तार मध्य प्रदेश के अतिरिक्त राजस्थान और उत्तर प्रदेश में भी पाया जाता है। यह प्रदेश का सबसे बड़ा घड़ियाल अभ्यारण्य है। यह मध्य प्रदेश के साथ साथ राजस्थान के धौलपुर तथा उत्तर प्रदेश के इटावा में भी फैला हुआ है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, प्रदेश के पन्ना व छतरपुर जिले में स्थित पन्ना राष्ट्रीय उद्यान का क्षेत्रफल कितना है? तो इसका जो राइट आंसर वह है 542 वर्ग किलोमीटर। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान का क्षेत्रफल है 542 वर्ग किलोमीटर। और पन्ना राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत पांडव जलप्रपात एवं गाथा जलप्रपात स्थित है। तो पूछा जाता है पांडव जलप्रपात किस राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत स्थित है, तो आपका आंसर होगा पन्ना राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत। और गाथा जलप्रपात भी पूछा जाता है, तो इसे भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में जंगली भैंसों को संरक्षण प्रदान किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में। प्रदेश के पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में जंगली भैंसों को संरक्षण प्रदान किया गया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, वर्ष 2018 में पन्ना राष्ट्रीय उद्यान की प्रमुख आकर्षण एवं विश्व की सबसे उम्रदराज हथनी की रूपों में किसका नाम Guinness book of world record में दर्ज किया गया है? तो इसका राइट आंसर है बत्सला। इस हथनी का नाम क्या था? बत्सला। 2018 में पन्ना राष्ट्रीय उद्यान की प्रमुख आकर्षण एवं विश्व की सबसे उम्रदराज हथिनी बत्सला का नाम Guinness book of world record में दर्ज किया गया है।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, प्रदेश में पन्ना राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत प्रदेश का तीसरा जैव आरक्षित क्षेत्र कब घोषित किया गया? तो आंसर है 25 अगस्त 2011 को। यहाँ विश्व बैंक की सहायता से विश्व वन्य जीव कोष की स्थापना की गई है। Bandhavgarh inheritance and wild Madhya Pradesh पुस्तक के लेखक कौन है? तो राइट आंसर होगा बिट्टू सहगल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश में स्थित पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को किस वर्ष प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित किया गया? तो इसका आंसर है वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में। मध्य प्रदेश में स्थित पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, भारत सरकार के आदेशों के आधार पर मध्य प्रदेश के किस राज्य वंश के शासकों को शिकार के लिए क्षेत्र आरक्षित किए गए? तो इसका आंसर है रीवा राजवंश। भारत सरकार के आदेशों के आधार पर रीवा राजवंश के शासकों को शिकार के लिए क्षेत्र आरक्षित किए गए थे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान को विश्व प्रसिद्ध वेबसाइट ट्रिप एडवाइजर ने अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस प्रदान किया है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को। प्रदेश के पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को विश्व प्रसिद्ध वेबसाइट ट्रिप एडवाइजर ने अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस प्रदान किया है और इसे यह अवार्ड वर्ष 2016-17 में दिया गया था, यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान का उल्लेख biodiversity concept and its threat assessment in Vindhya region नामक पुस्तक में प्राप्त होता है? तो इसका आंसर होगा संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान का। संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत के वन क्षेत्र में उन्नीस सौ इक्यावन में रीवा के महाराजा मार्तंड सिंह ने सफेद बाघ मोहन को पकड़ा था। तो आपसे पूछा जा सकता है सफेद बाघ मोहन को किस राष्ट्रीय उद्यान से पकड़ा गया था? तो संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान से। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश में संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो आंसर होगा वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में। मध्य प्रदेश में संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी और यह सीधी और सिंगरौली जिलों में स्थापित किया गया है। दोस्तों यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए क्विज रखी है, तो जिसका आंसर यहाँ पर पहले से ही दिया हुआ है, तो यह क्वेश्चन भी आप लोग पढ़ लेंगे। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और यदि आप लोगों को एमपी जीके से रिलेटेड बेस्ट क्वेश्चंस की वीडियो देखना है तो आप उन्हें चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं। और आप एमपी गवर्नमेंट के किसी भी एग्जाम जैसे mp police constable exam 2016-2017, MP SI exam 2016-2017, MP forest exam 2017, patwari exam 2017 एवं एमपी टेट एग्जाम, इन सभी एग्जाम्स के previous year questions की वीडियो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। और इन सभी एग्जाम्स के लिए मॉडल सेट पेपर भी आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में देखकर देख सकते हैं और अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। जय हिंद दोस्तों।